एंडोक्राइन सिस्टम उन ग्लेंड्स से बना होता है जो हर्मोन सीक्रेट करती है हमारे शरीर में कई तरीके की हर्मोन सीक्रेट करने वाले ग्रंथियां होती है जैसे पेट्यूट्री, थाइरोइड, पेंक्रियाज, एडिनल और गॉनेट्स इन में से एक ग्रंथी या कमजोर हो सकती है जिसको हम ऑस्टियोपोरोसिस कहते हैं या हड्डियों की भंगुरता ऐसे में मरीज को कम चोट की वज़े से हल्की फुल की चोट की वज़े से या बिना चोट की वज़े से भी शरीर की हड्डियों में फ्रैक्चर्स हो सकते हैं अगर आपके ध्यान मे इस तरीके की कोई भी विमारी वाला मरीज आता है तो उसको अपने नजदी की एंडुक्राइनलोजिस्ट से तुरन संपर करें वे उसका उचित समाधान और निदान दोनों कर सकते हैं